क्या आप जानते हैं शादियों में मिलने वाली क्रिस्पी कुरकुरी सी चना दाल वाली aloo tikki chaat आप घर पर बहुत आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसके लिए उबले हुए आलू को पील करके ग्रेट कर लें। इसमें डालेंगे नमक, चिली फ्लेक्स, काली मिर्च, बाइंडिंग के लिए चावल का आटा और कॉर्नफ्लावर। मिक्स करें, डो टाइप बना लीजिए। थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे साइड पर रखें। स्टफिंग के लिए उबली हुई चना दाल में रेड चिली पाउडर, भुना ज़ीरा पाउडर, नमक, काला नमक, chaat masala, धनिया पत्ती डालें। चाहें तो अदरक और हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मिक्स करें, स्टफिंग रेडी है। और यहाँ पर जो हमने आलू का डो बनाकर तैयार किया था उसका थोड़ा सा पोर्शन लीजिए, राउंड शेप दें, सेंटर से प्रेस करते हुए इसे स्प्रेड कर दें और कैविटी में आप थोड़ी सी चना दाल की फिलिंग करें। इसे इस तरह से फोल्ड करके बंद कर दें, राउंड शेप दें और हल्का सा प्रेस कर दें। गरम देसी घी या ऑयल में आप इन टिक्कियों को दोनों तरफ से क्रिस्पी एंड गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए और बहुत ही क्रिस्पी टिक्कियाँ बनकर तैयार हुई हैं। चाट के लिए टॉप पर थोड़ी सी दही, इमली की चटनी, धनिया पुदीने की चटनी, गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा बीटरूट, गाजर और प्याज डालें। टेस्टी सी चाट बनकर तैयार है। एंजॉय।